दोस्तों, जिन्हें आप घुमंतु भूटिया के नाम से जानते हैं, उन्हें गांव में नट और बखो कहा जाता है। नट पुरुष को कहा जाता है और बखो औरतों को कहा जाता है। ये लोग शहर शहर भटकते हैं, गांव गांव भटकते हैं, जहां जगह मिल जाता है वहां अपना घर बना लेते हैं। कुछ दिन रुकते हैं, वहां मांगते हैं और उसके बाद फिर कहीं दूसरी जगह चले जाते हैं। इनकी जो औरतें होती है वह गांव-गांव घूमकर कुछ खाने पीने के सामान मांगती है और जो पुरुष होते हैं वो घर पर ही रहकर मुर्गे, घोड़े ऐसा सब पालते हैं। आप में से बहुत सारे लोग इनसे वाकिफ हैं। कुछ लोग जो शहर में रहते हैं वो इनसे वाकिफ नहीं होंगे। जो गांव वाले हैं वो भली भांति जानते हैं कि गांव में जो बागान होते हैं, गाछी होती है, वहां पर ये लोग अपना घर बनाते हैं और घर बसा लेते हैं और कुछ दिन रुकते हैं, तंबू गाड़ कर उसके बाद फिर कहीं और चले जाते हैं। ये लोग काफी मेहनती होते हैं, भीख मांगते हैं, पैसे मांगते हैं, खाना मांगते हैं गांव-गांव घूमकर और पैसे जमा करते हैं। इन्हीं के ऊपर आज एक कहानी है। यह एक डायन की प्रेम कहानी है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, लाल वाला बटन दबाएं, फ्री है, पैसे नहीं लगते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, हम आपकी सुविधा के लिए नट बखो कर देते हैं क्योंकि इनका नाम ऐसे हिंदी में घुमंतु भोटिया के नाम से लोग जानते हैं, पर कहानी के तौर पर आप इसे नट बखो के ही रूप में लें क्योंकि नट बखो के तौर पर हमें कहानी सुनाने में कुछ ज्यादा इंटरेस्ट आएगा। दोस्तों, ये एक गांव है, वहां पर आकर बसे हुए थे। बिहार में एक गांव है, वहां पर आकर ये लोग बसे हुए थे। छोटा सा झोपड़ी बनाते हैं, तंबू गाड़कर बांस वगैरह रखते हैं अपने पास और वो तंबू बना लेते हैं छोटा छोटा, मुर्गी कुछ घोड़े रखकर और अपना काम चलाते हैं। इनकी औरतें जा जाकर गांव में खाना वगैरह मांगा करती है। तो यही एक गांव है बिहार के कुछ दूर पर, जहां पर ये लोग अपना घर बनाकर बगान के पास अख्तियारपुर नामक गांव है, वहां पर ये लोग रहने आए थे। गांव वाले वहां आम चुनने के लिए भी जाया करते थे, तो कुछ लड़के भी वहां जाया करते थे आम चुनने के लिए। तो इन नट के साथ कुछ बखो भी थी, बखो जिसे हम औरत कहते हैं और नट जिसे पुरुष कहते हैं। तो नट लोग वहां पर रहते थे और बखो लोग भी रहते थे। तो बखो लोग में से कुछ जो थी वो काफी खूबसूरत थी औरतें, जिन पर ये लड़के लोग काफी फिदा थे। कुछ इन्हें छेड़खानी भी किया करते थे। इसमें से एक बखो जो थी वह काफी खूबसूरत थी और ये जब भी मांगने के लिए गांव में निकला करती थी तो बंठन के निकला करती थी और लड़के लोग इस पे फिदा हो जाया करते थे। लड़के लोग काफी इन्हें छेड़ा करते थे और इसे भी पता नहीं क्यों खूब मजा आता था। ये बार बार सज धज कर निकलती और लड़के इसे छेड़ते थे। गांव में ही एक सुमित नाम का लड़का था जिसके पिताजी काफी धनवान व्यक्ति थे। गांव में उनका खूब रसूख था, जमीन जायदाद खूब थे। सुमित पढ़ने में भी बहुत होशियार था। वह कम दोस्ती रखता था और पढ़ाई लिखाई खूब किया करता था।
पर उसके कुछ दोस्त थे जो वहां जाते थे बगान में और बखो को देखा करते थे। तो इसी में से सुमित का एक दोस्त ने सुमित से कहा कि चल यार आज जाते हैं, देखते हैं, बहुत मजा आएगा। सुमित बहुत मना किया, पर जबरदस्ती उसके दोस्त ने उसे बगान में लेकर पहुंच गया। बगान में सुमित जब उस बखो को देखा तो उसे देखता रह गया। बखो भी सुमित को देखकर खुश हो गई। बखो और सुमित में पता नहीं कुछ ही समय में कुछ ऐसा हो गया कि सुमित अब बखो से नजर नहीं हटा रहा था। सुमित उसका दीवाना हो चुका था और बखो भी उसे छुप छुप कर देखा करती थी। अब सुमित स्कूल जाने की जगह बागान में पहुंच जाता था और बखो को पूरा पूरा दिन देखा करता था और अब वह पढ़ाई लिखाई भूल चुका था। पूरा पूरा दिन अब उसी के पीछे लगा रहता था। एक दिन जितने भी नट बखो थे अपना समेट सामान समेट कर और गांव से विदा हो गए। दूसरे दिन पता चला कि सुमित भी गांव में नहीं है। अब सब लोग गांव में ढूंढने लगे, क्योंकि सुमित के पिताजी काफी पैसे वाले थे तो उन्होंने कंप्लेन भी कर दिया, पर सुमित का कहीं कोई अता पता नहीं, सुमित गायब। अब लोग ढूंढ रहे हैं सुमित को, भटक रहे हैं गांव-गांव, पर ना तो बखो का कहीं अता पता, ना तो सुमित का कहीं अता पता था। पांच साल बीत गए। एक दिन एक सुमित के गांव वाले ने सुमित को बखो के ग्रुप में देखा। बखो के साथ सुमित टेंट लगा रहा था, तो उसने सुमित से बात की, पर सुमित उसे पहचानने से इनकार कर दिया। सुमित को यह तक नहीं पता था कि सुमित उसका नाम है, उसका गांव है कहां, उसके पिता का क्या नाम है, वह सब कुछ भूल चुका था। पता नहीं ऐसा क्या जादू कर दिया था उस बखो ने उस पर कि सुमित अपना सब कुछ भूल चुका था, उसे कुछ याद नहीं था। काफी कुछ उसे बताने पर भी सुमित को कुछ याद नहीं आया। ऐसे ही कई ऐसे लड़के थे उस ग्रुप में जिससे पूछा गया तो उसे उसके गांव का पता नहीं था। तो उस गांव वाले ने सुमित के पिता को आकर बताया कि ऐसी सी बात है। सुमित के पिता ने पूरे गांव वाले को इकट्ठा किया और वहां पर पहुंच गए, पर अब वहां कोई नहीं था। जहां बक्खो थे वो पूरा जगह खाली था, दूर दूर तक किसी का कोई अता पता नहीं। बहुत ढूंढा गया, पर अब सुमित का वहां कहीं कोई अता पता नहीं था। उसे पहले ही भनक लग चुकी थी कि शायद सुमित के पिता को या लोगों को पता चल चुका है, उसके डायन होने की खबर मिल चुकी है कि वो लड़कों को फंसाती है और उसे लेकर रफूचक्कर हो जाती है और उसे अपने ग्रुप में दाखिल कर लेती है। दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी इसे जरूर आप कमेंट कीजिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, हमने आपसे कहा है कि नट बक्खो से लोग ऐसी भी दूरियां थोड़ी सी बना कर रखते हैं, उसके पास कई लोग जाना नहीं चाहते होंगे। ये कहानी मैंने गांव वालों से पता की थी, मुझे गांव वालों ने बताई। कितनी सच्ची है इसके लिए मैं ये नहीं कह सकता हूं कि कहानी सौ प्रतिशत सच्ची है। कुछ हो सकती है कि लोगों ने मिलावट भी कर रखी हो, पर ये कहानी जहां तक की सच है, नटबखो गांव में घुमा करते हैं। कहानी सच्ची घटना पर आधारित है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें।